हेलो बच्चों, हेलो बच्चों, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, वेलकम। प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे आज के बेहतरीन सेशन में। बेटा एक बार सारे बच्चे कमेंट करके इन्फॉर्म कर देना, क्या आप तक मेरी आवाज ठीक से आ रही है। दोस्तों मैं Sumit Goyal आप सभी का हमारे YouTube channel Unacademy live SSC exams पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज तारीख हो चुकी है 26 मार्च 2022, समय है बेटा दोपहर साढ़े तीन बजे का, और डेली के सेशन की तरह बच्चों आज भी मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूं Reasoning का बच्चों एक और बड़ा अल्टीमेट पेपर। दोस्तों SSC के किसी भी एग्जाम को आप टारगेट कर रहे हैं, CGL, सीपीओ, CHSL, एमटीएस, हर एक एग्जाम के लिए बच्चों ये सेशन आपका बहुत यूजफुल रहने वाला है। बच्चे आप किसी भी प्रकार के वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Reasoning में बेटा आपका स्कोर शत प्रतिशत बूस्ट करने के लिए ये सेशन आपके लिए एक रामबाण बनकर काम करेगा। तो आइए बच्चों, बहुत टाइम लिए बिना सेशन आज का स्टार्ट करते हैं और पूरे 25 क्वेश्चंस का करेंगे डिटेल में सॉल्यूशन। दोस्तों आज की क्लास को बेटा शुरू करने से पहले मैं आपका दो मिनट का समय लूंगा बच्चे, हमारे unacademy platform के आने वाले बेटा बैचेस और टेस्ट सीरीज के बारे में आपको जानकारी देने के लिए। दोस्तों अगर आप unacademy प्लस पर सब्सक्राइब करने का प्लान कर रहे हैं तो दोस्तों एक अप्रैल से पहले पहले बेटा अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो इस समय के जो कम रेट चल रहे हैं आप उन पे सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेटा प्राइस हाइक होने वाला है, लगभग 20% के आसपास है, Subscription के प्राइसेस बढ़ने वाले हैं। एक अप्रैल से बेटा ये होना संभावित है। तो आप सब लोग बेटा अभी Sumit Goyal सर कोड का प्रयोग करके unacademy प्लस पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। रेट बढ़ने से पहले बच्चों एक आपके लिए Reasoning का मेरा नया बैच भी आने वाला है तीस मार्च। तीस मार्च को सुबह ग्यारह बजे unacademy platform पर बेटा हमारा Reasoning का नया बैच स्टार्ट होगा, जिसमें हर वनडे एग्जाम के लिए हम Reasoning के बड़े इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को पढ़ने वाले हैं। तो आप सभी बच्चे Reasoning की सब बातें पढ़ने के लिए इस बैच को लाइव ज्वाइन कर सकते हैं। प्यारे बच्चों unacademy आपके लिए दो नई कैटेगरीज लेकर आया है, स्टेनोग्राफर और सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के क्लर्क एग्जाम के लिए। इंडिया की बेस्ट टीम के साथ बच्चों यहाँ हम इन एग्जाम के लिए पूरी तैयारी करने वाले हैं, तो आप इनके लिए बेटा सब्सक्राइब कर सकते हैं।
23 मार्च से इन कैटेगरीज के नए बैच भी स्टार्ट हुए हैं। प्यारे दोस्तों, unacademy platform पर आपके लिए टॉप एजुकेटर्स के साथ हमारे टॉप बैचेस बेटा स्टार्ट हो रहे हैं। आने वाली तारीख 30 मार्च को, 30 मार्च को बेटा आपके लिए कई बैच नए आने वाले हैं। एम एक सीपीओ का बैच आने वाला है दोस्तों, लक्ष्य एमटीएस 2021 बैच आने वाला है। इसके अलावा बेटा एम SSC स्टेनोग्राफर का एक कंप्लीट बैच आने वाला है। इसके अलावा दोस्तों SSC विजय बैच है CGL और CHSL 2022-23 के एग्जाम के लिए। लास्ट माइल बच्चों ये बैच आने वाला है CHSL के लिए। बेटा प्रत्येक बैच में आपको मिलेगी complete live classes, recorded classes, doubt solving session, quiz, mock test, PDF, पूरा पैकेज मिल जाता है बच्चे। आप लाइव क्लास देख सकते हैं, रिकॉर्डेड क्लास देख सकते हैं। कंप्लीट बैच ऑन जीएस आने वाला है बेटा 30 मार्च से। SSC का सफलता बैच आने वाला है 30 मार्च से। बेटा आस्क ए डाउट आपके लिए एक अल्टीमेट फीचर है बेटा, इससे आप अपने सवालों के डाउट पूछ सकते हैं। 24/7, 24/7 कभी भी बेटा आप सवालों के डाउट चेक करना चाहते हैं तो इस फैसिलिटी का यूज कर सकते हैं। दोस्तों अलग अलग एग्जाम के लिए टेस्ट सीरीज आपके लिए अवेलेबल है जिनको आप ज्वाइन कर सकते हैं। आइकॉनिक फीचर से बेटा आपको लाइव क्लास में और बेटा आस्क ए डाउट पे प्रायोरिटी मिलती है। रेज ए हैंड का ऑप्शन है, educator से वन टू वन बेटा बात करने के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों SSC कॉम्बैक आने वाला है अपना 27 मार्च को, यानी कि कल दोपहर 12 बजे। 40 क्वेश्चन करने होंगे 50 मिनट में, चारों पांचों बेटा सब्जेक्ट होंगे और टॉप आने वाले बच्चों को मिलेगी स्कॉलरशिप बेटा। यहां unacademy प्लस पर बेटा सब्सक्राइब करने के लिए आप मेरा referral code Sumit Goyal sir use कर सकते हैं। इससे बेटा आपको 10% का ऑफ मिलेगा और क्लासेस बेटा आप लोग सारी ज्वाइन कर पाएंगे। दोस्तों अगर आप आइकॉनिक पर सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो भी हमारा referral code Sumit Goyal sir use कर सकते हैं 10% का ऑफ पाने के लिए। ऑल सेट दोस्तों, lets crack it. ये बैचेस के बारे में जानकारी हुई। अब बेटा चलते हैं आज के पेपर पे, और आज के पेपर का सवाल नंबर एक आपके सामने आ चुका है बेटा। टॉपिक का नाम है दोस्तों ऑड वन आउट। इस टॉपिक का बच्चों नाम है ऑड वन आउट, या हम इसे बोलते हैं विजातीय छांटना, या हम इसे बोलते हैं विजातीय छांटना। विजातीय का मतलब होगा जाति से अलग। बेटा विजातीय का मतलब होगा जाति से अलग। चार में से तीन बातों को सेम करना। बहुत बढ़िया बेटा, जीडी का एग्जाम क्लियर हो गया बेटा आपका, बहुत बहुत कांग्रेट्स। आज सुबह से बहुत सारे बच्चों के मैसेज मिल रहे हैं जीडी का एग्जाम जिन्होंने क्रैक किया बच्चे, बहुत अच्छी बात है, बहुत बधाई आप सबको।
सुनिए दोस्तों, एन क्यू टी, देखो अगर मैं नंबरिंग देखता हूं चौदह सत्रह और बीस तीन तीन ऐड किया हुआ है, चौदह और तीन सत्रह, सत्रह और तीन बीस। यहां भी आप देखोगे तो तेरह सोलह उन्नीस तीन तीन ऐड किया हुआ है, तेरह और तीन सोलह, सोलह और तीन उन्नीस। यहां भी बेटा सत्रह बीस और बाईस, देखो यहां पैटर्न अलग बन गया, यहां पर तीन ऐड किया हुआ है और दो ऐड किया हुआ है, और लास्ट वाले में भी तीन तीन ऐड किया हुआ था। तो आपको पैटर्न समझ में आ गया, आपको पैटर्न समझ में आ गया कि चार में से तीन बातें सेम करनी है। क्लासिफिकेशन का सवाल चाहे अल्फाबेट पर आए, चाहे नंबर पे आए, चाहे जनरल इंटेलिजेंस पे आए, तरीका एक ही है बच्चे, चार में से तीन बातें सेम करनी है, चार में से तीन बातों को एक जैसा करना है। जब चार में से तीन बातों को सेम बनाएंगे, चौथा पॉइंट अलग बनेगा और जो पॉइंट अलग बनेगा वही आपके सवाल का उत्तर बनेगा। That will be your correct answer, वही आपके सवाल का उत्तर बनेगा दोस्तों। अगला सवाल और बहुत इजी है बेटा, ये हैंडशेक वाला बेटा ये क्वेश्चन बनता है। एक एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में 28 लोग मौजूद हैं, सम्मेलन के बाद सभी एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, यदि उनमें से सात हाथ मिलाने से बिल्कुल भी इनकार करते हैं तो बताओ कुल मिलाकर कितने हाथ मिलाने होंगे बेटा, कितने हाथ मिलाने होंगे बेटा? ये हैंडशेक का सवाल है बच्चे, कितने हाथ मिलाए जाएंगे, टोटल कितनी बार हैंडशेक किया जाएगा, ये सवाल है। देखिए ये सवाल आप ध्यान रखना, कभी भी किसी पेपर में इस प्रकार का सवाल बन जाए, आपसे हैंडशेक की बात पूछे बेटा, तो आप इस फॉर्मूले को याद कर सकते हैं कि n into n minus one by two. कितने भी लोग बेटा एक पार्टी में मिलते हैं, हाथ मिलाते हैं, तो कितनी बार हाथ मिलाया जाएगा, इसका फॉर्मूला होता है n into n minus one by two. यहां n क्या होगा, यहां n होगा नंबर ऑफ पर्सन, यहां n क्या होगा बच्चे, n होगा नंबर ऑफ पर्सन, कितने लोग आपस में हाथ मिलाते हैं, उसका फॉर्मूला होता है n into n minus one by two. दोस्तों अट्ठाईस लोग इसमें मौजूद थे, सात लोगों ने तो मना ही कर दिया। सात कहते हैं भैया हम कोविड के प्रोटोकॉल को फॉलो करते हैं, हम किसी से हाथ नहीं मिलाएंगे। सात लोगों ने तो हाथ मिलाने से मना कर दिया, यानी इक्कीस लोग ऐसे हैं जो आपस में हाथ मिलाते हैं, इक्कीस परसेंट ऐसे हैं जो आपस में हाथ मिलाते हैं। तो बेटा आप मुझे ये बताओ, अगर n का जगह मैं इक्कीस रखूंगा तो इक्कीस गुणा बीस बटा दो करेंगे, n into n minus one by two करेंगे, दो से कटेगा दस बार, दो सौ दस आपके सवाल का उत्तर बनेगा। Two one zero is the right answer. दो सौ दस आपकी बात का उत्तर बनेगा बेटा, दो सौ दस आपके सवाल का उत्तर बनेगा। देखिए ये फॉर्मूला कैसे फॉर्म हुआ, कह रहे सर एक्सप्लेन कर दो। देखो ये बड़ा इजी फॉर्मूला होता है बेटा, मेरी बात सुनना। अगर एक पार्टी में दो लोग होते हैं ए और बी, तो ये लोग हाथ केवल एक ही बार मिलाएंगे, एक बार हाथ मिलाएंगे तो वो ए का भी हाथ मिल गया, बी का भी हाथ मिल गया। तो अगर दो लोग थे ना बेटा, तो हैंडशेक होता है केवल और केवल एक बार। अगर अगर इस पार्टी में तीन लोग होते ए बी सी, देखो ये हाथ मिलाएंगे एक दो तीन, अगर ये तीन लोग थे ना तो बेटा हैंडशेक भी तीन बार ही होगा, हैंडशेक भी तीन बार ही होगा। अगर मान लो इस पार्टी में चार लोग होते, अगर इस पार्टी में चार लोग होते बेटा ए बी सी डी, तो हैंडशेक होता एक दो तीन चार पांच और छह। अब देखो सब लोगों के आपस में हाथ मिल चुके हैं, तो आप कहोगे सर अगर इसमें चार लोग होते ना तो हैंडशेक होता अपना छह बार। एक बात और देख लेना बेटा, अगर इस पार्टी में लोग मान लो पांच, अगर इस पार्टी में पांच लोग मानोगे ए बी सी डी और ई, हैंडशेक होगा एक दो तीन चार पांच, इसके बाद छह सात आठ नौ और दस, दस बार इनका हैंडशेक होगा। तो फॉर्मूला आपने क्या पढ़ा कि n अगर पांच थे ना तो हैंडशेक होगा दस बार। अब इन सारी चीजों को मैं अपने फॉर्मूले से प्रूव कर रहा हूं। मैंने आपको हैंडशेक का फॉर्मूला बताया n into n minus one by two. देखिए n का मान दो रखोगे तो हैंडशेक फॉर्मूले से क्या आना चाहिए, n into n minus one by two, देखो एक आना चाहिए, एक आ रहा है। इसमें अगर मैं n का मान तीन रखता हूं तो तीन गुणा दो बटा दो, देखो हैंडशेक भी तीन बार आ रहा है, तीन एकदम सही है। अगर इस सवाल में मैं n का मान चार रखता हूं तो चार गुणा तीन बटा दो, देखो हैंडशेक भी छह बार आ रहा है, यही अपने सवाल की बात है। n का मान पांच रखोगे, पांच गुणा चार बटा दो, देखो हैंडशेक भी दस बार आ रहा है, ये फॉर्मूला एकदम सही है। तो इस फॉर्मूले को आप चेक कर सकते हो। हैंडशेक की कभी भी बात आएगी ना तो ये फॉर्मूला याद रखना, n into n minus one by two. Party में जितने भी लोग होंगे वो आपस में हाथ मिलाने के लिए इस फॉर्मूले का यूज करेंगे कि इतनी बार हैंडशेक होगा, इसे नोट कर लीजिएगा। तो इस सवाल का उत्तर बनेगा टू वन जीरो। बताओ बेटा सबको समझ में आया? Jindal Paras Maya, only one aim, clear? Okay बेटा।
अगला पॉइंट बेटा देखो, ये सवाल दिया है, टॉपिक का नाम दिया है जी एनालॉगी। टॉपिक का दोस्तों नाम दिया है एनालॉगी। एनालॉगी का कंसेप्ट आपको लगाना है। सवाल तुमको ये कह रहा है 24 का और तीन सौ छियानवे का रिलेशन है, सेम रिलेशन 30 का छह सौ बहत्तर से है, वही रिलेशन 28 का किससे बनेगा, वही रिलेशन 28 का किससे बनेगा। रिलेशन आपको चेक करना है बेटा, रिलेशन आपको देखना है, सेम रिलेशन किसका बनना चाहिए। बहुत आसान सवाल है ये। तीन सौ छियानवे का 24 से जो रिलेशन है, देखो ऐसा लिख लो कि 24 का तीन सौ छियानवे से जो रिलेशन है, 30 का छह सौ बहत्तर से जो रिलेशन है, 28 का वो रिलेशन किससे बनेगा। थोड़े बहुत तुम्हें लग रहा है कि मल्टीप्लाई की बात है, थोड़े बहुत तुम्हें लग रहा है कि मल्टीप्लाई की बात होगी। 24 का कितने गुणा करें, 24 से कम 24, 156। देखो 16 गुणा करके 12 ऐड किया हुआ है, आप ये कह सकते हैं 24 गुणा 16 करूंगा 384, 384 में 12 जोड़ दिया 396। 30 का गुणा बेटा आपने 22 से किया है 660, 660 में 12 जोड़ दिया 672। आपको नंबर को देखकर ये जजमेंट करना है कि मल्टीप्लाई करना चाहिए या क्या करना चाहिए। सुनो बेटा, आप मल्टीप्लाई किससे कर रहे हो? 24 में 8 घटाया 16, 30 में 8 घटाया 22, तो 28 में 8 घटाओगे 20। आप 20 से मल्टीप्लाई करके 12 ऐड कर दीजिए। 28 का 20 से गुणा करोगे 560, 560 और 12 572, 572 is the correct answer. 572 आपके सवाल का उत्तर बनेगा। कैसे कैसे आपने काउंट किया, बहुत इजी है बेटा। नंबर को देखकर पहले जजमेंट कीजिए कि मल्टीप्लाई करें तो कितने से करें, प्लस माइनस करें तो क्या करें। एक बार सवाल का आइडिया मिलेगा, उसके बाद चीजों को चेक करने में दिक्कत नहीं है बेटा, उसके बाद चीजों को सॉल्व करने में कोई समस्या नहीं है। एक और सवाल आपके लिए बहुत आसान सा, नंबर सीरीज का ये सवाल दोस्तों, और नंबर सीरीज के इस सवाल को पूरी दुनिया बड़े आराम से कर सकती है। पूरी पूरी संभावना है कि बड़े आराम से आप ये सवाल पूरा कर लेंगे बेटा।
तीन दूनी छह, छह तिया अठारह, अठारह चौका बहत्तर, बहत्तर पांचा तीन सौ साठ, तीन सौ साठ गुणा छह करेंगे इक्कीस सौ साठ भी बन रहा है। डी ऑप्शन उत्तर आना चाहिए। लगभग उत्तर सबने दिया। माया, अंशुल, राकेश, दिव्यांश, साक्षी, आयुष, धनुष, साक्षी, बहुत बढ़िया बेटा। राशि सेनगर, मतलब बेटा आप इन प्रकार के नंबर को देखकर पहले ये जजमेंट किया करो कि मल्टीप्लाई प्लस माइनस में से करना क्या है। जब आपको सीरीज का नेचर समझ में आ जाएगा फिर अगली बात को सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं है, आप सवाल बना पाएंगे बड़े आराम से। दोस्तों अगला ये सवाल है, टॉपिक का नाम है मिरर इमेज। बच्चों टॉपिक का नाम है मिरर इमेज। आपको ये बोला कि राइट साइड में मिरर रखा है, राइट साइड में मिरर रखा है, और ये बात बच्चे बच्चे को पता है सर कि अगर आकृति के राइट में मिरर रखेंगे तो लेफ्ट और राइट को आपस में चेंज करना पड़ेगा। जब भी किसी आकृति के राइट साइड में मिरर लगाते हैं तो लेफ्ट और राइट आकृति का चेंज होता है, जबकि टॉप और बॉटम में कोई परिवर्तन नहीं होता, टॉप और बॉटम में कोई चेंज नहीं होता। बच्चे सब बच्चों का उत्तर देखो सही आना चाहिए। ये ट्रायंगल वाली आकृति राइट में थी, लेफ्ट में आएगी, ये तो उत्तर संभव नहीं है। इसके बाद दोस्तों ये जो दोनों वी के साइन थे देखो ये वैसे सेम बनेंगे, ये उल्टे कभी हो नहीं सकते। ये वाली आकृति लेफ्ट में थी तो ये राइट में जाएगी। आप ऑप्शंस को एलिमिनेट करने की आर्ट समझो, आप सवाल को ऑप्शन के अकॉर्डिंग चेक किया करो बेटा, ऑप्शन देखकर आपको आइडिया लगना चाहिए। राइट साइड में मिरर लगाने का मतलब ये है कि मिरर इमेज का सवाल है। जब भी कभी आकृति की मिरर इमेज बनती है तो लेफ्ट और राइट को आपस में चेंज करना है, दाएं और बाएं को आपस में बदलना है, टॉप और बॉटम पे चेंज नहीं करना बेटा, टॉप और बॉटम पे कोई चेंज नहीं करना। काफी आसान प्रकार का ये सवाल था। एक सवाल ऐसा ही और देखते हैं, और ये है सवाल बच्चों, टॉपिक का नाम है लेटर सीरीज। देखो इस सीरीज ये इनकम्प्लीट है, सीरीज को पूरा करना है बेटा, इस सीरीज को पूरा करना है और क्या बनना चाहिए, सीरीज को पूरा करना है। सबसे पहले आप इन्हें काउंट करने की कोशिश करना, सबसे पहले बेटा आप इन्हें काउंट करने की कोशिश करना। सीरीज भी कितनी शानदार दी है, अक्षर दिए तो कम है और ब्लैंक ज्यादा दिए हैं, अक्षर दिए तो कम है, ब्लैंक ज्यादा दिए हैं। बेटा जितने बच्चे क्लास को लाइव पढ़ रहे हैं बेटा सब लोग सेशन को एक बार लाइक मस्ट कर दीजिएगा भाई। अगर आप मेरी सारी बातों को समझ पा रहे हैं, प्रॉपर वे में चीजें आपको क्लियर हो रही हैं, तो लाइक बेटा मस्ट कीजिएगा, ये जरूरी है दोस्तों।
काउंट करोगे, मुझे लग रहा है सोलह का पेयर बनेगा। बिल्कुल बेटा ये बात बननी चाहिए। P Q R S, P Q R S, P Q R S और पी क्यू आर एस, ये बनना चाहिए कंटिन्यू में। तो पहले वाले में आएगा P R Q S, P R Q S इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें नहीं है। आगे आएगा बेटा P R S Q S, P R S Q S option number A. A आपके सवाल का उत्तर बनेगा। ए उत्तर दिया किसी बच्चे ने? बिल्कुल बेटा, कईयों का आंसर ए आया था। ये रिपीटेड सीरीज के सवाल होते हैं, आपको सीरीज को काउंट करना है, एक एक स्टेप को क्रिएट करना है। स्टेप बनाते ही आपके सवाल का उत्तर तैयार, बिना कोई समस्या के, बिना कोई डाउट के बेटा। Odd one out, odd one out का मतलब है चार में से तीन बातों को सेम करना है। ऑड वन आउट का मतलब है चार में से तीन बातों को सेम करना है। सवाल का मतलब है चार में से तीन बातों को सेम करना है। ऑड वन आउट के सवालों का कंसेप्ट जानते हैं, चाहे सवाल किसी भी प्रकार से आ जाए, तरीका एक ही होगा, अल्फाबेट पे नंबर पे कोई भी सवाल आए, चार में से तीन बातों को सेम कर दीजिए, चौथा पॉइंट अपने आप अलग बन जाएगा। दिमाग में खराबी है दीपक उसके, जाने दो। देखो बेटा, सोलह गुना सात बनता है एक सौ बारह, सत्रह गुना सात बनता है एक सौ उन्नीस, अठारह गुना सात करने पर एक सौ छब्बीस बनना चाहिए और पंद्रह गुना सात करने पर भी एक सौ पांच बनता है। तो बाकी तीनों में तो एग्जैक्ट सेवन टाइम्स की बात दी गई थी, सी में सेवन टाइम की बात नहीं दी गई। सी हमारे सवाल का उत्तर बनेगा एकदम सटीक। और ये दोस्तों सवाल आया कोडिंग डिकोडिंग टॉपिक से। कोडिंग डिकोडिंग टॉपिक का लेवल आपको पता ही है बेटा, आजकल के एग्जाम में, आजकल के सवालों में कोडिंग डिकोडिंग की बातें बहुत अच्छे लेवल की काम आती हैं। जो भी आपको कोड दिया गया चेक करना, mango M A N G O, इसका आपको कोड दिया हुआ है तेरह दो बयालीस अट्ठाईस और पिछहत्तर। रोज तुम्हें नए नए लॉजिक सीखने को मिलते हैं, रोज तुम्हें नई नई बातें सीखने को मिलती हैं। ग्रेप का कोड करना है ग्रेप, और ये तुम्हें लिखकर दिया हुआ है सात छत्तीस तीन चौसठ और पच्चीस। तो उसी प्रकार में एप्पल का कोड ज्ञात करना है। ये बोला गया how can we write apple, apple का कोड ज्ञात करना है।
आपको पता है बेटा, देखो अल्फाबेट में एम तेरह पर आता है, गुणा एक करके तेरह लिखा है, ए एक पर आता है, गुणा दो करके दो लिखा है, एन चौदह पे आता है तो गुणा तीन किया हुआ है, सात गुणा चार किया हुआ है, पंद्रह गुणा पांच किया हुआ है। हमने किया गुणा एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार गुणा पांच, अल्फाबेट की नंबरिंग का एक दो तीन चार पांच गुणा कर रहा है। जी सात पे आता है उसका एक गुणा, आर अठारह पे आता है दो गुणा, ए एक पर आता है तीन गुणा, सोलह पे आता है चार गुणा, पांच पे आता है पांच गुणा। तो सेम प्रकार में कोडिंग करनी है। ए एक पर आता है इसको एक लिखोगे, पी सोलह पे आता है डबल करोगे बत्तीस, पी सोलह पे आता है तीन गुणा करोगे अड़तालीस, एल बारह पे आता है चार गुणा करोगे अड़तालीस, ई पांच पे आता है पांच गुणा करोगे पच्चीस। ये आपके सवाल का तरीका बनेगा। Option number A is the correct answer. बेटा कोडिंग डिकोडिंग के सवालों में आपको डे बाय डे रोज देखो नए नए लॉजिक सीखने को मिलते हैं। जो कोडिंग डिकोडिंग आजकल के पेपर में आ रही है बेटा, उसको देखकर आप ये जजमेंट कर सकते हो कि वास्तव में इन सवालों का लेवल बहुत शानदार प्रकार का आता है। दोस्तों इन क्वेश्चंस की बातें बहुत अच्छे लेवल की आती हैं और ये सारे पॉइंट आपके लिए शत प्रतिशत क्लियर होने चाहिए। और ये एक सवाल आया बच्चों, टॉपिक का नाम है ब्लड रिलेशन। दी गई चीज का डायग्राम ठीक से बनाइए, दी गई बात का डायग्राम ठीक से बनाइए। ऐसा ही होता है आयुष, किसी दिन लॉजिक इजी भी आता है, किसी दिन टिपिकल भी आता है भाई, सब प्रकार की चीजें काम आती हैं। राम, रजत और रमेश कविता के तीन बेटे हैं। मुकुल राम का पुत्र है, मुकुल के दादा जय हैं, जय की बेटी निकिता है। ये चेक करना है क्या बनना चाहिए। देखो कविता के तीन बेटे हैं, ये है कविता, इसके तीन बेटे हैं, तीन बेटों का नाम है बेटा राम, रजत और राकेश, सॉरी रमेश। राम, रजत और रमेश। कविता के तीन बेटे हैं, लिख दिया हमने। मुकुल राम का बेटा है, मुकुल राम का बेटा है, राम का बेटा है मुकुल।
मुकुल के दादा जय हैं, मुकुल के दादा जय हैं, यानी जो कविता के पति हैं उनका नाम जय है, मुकुल के दादा का नाम जय है। जय की एक बेटी निकिता है, जय की एक बेटी यानी इनकी एक बहन भी है जिसका नाम निकिता है, निकिता उनकी एक बेटी भी है। ओके, रजत के बेटे अभिराम की शादी रीना से हुई है। रजत का बेटा है अभिराम, इसकी शादी हुई है रीना से, रीना से, और उनकी बेटी लीना है और इनकी बेटी लीना है। निर्मला निकिता की बेटी है, निकिता की बेटी का नाम है निर्मला। तो पूछा गया था जय लीना से किस प्रकार संबंधित है, जय लीना से, तो जय लीना से क्या बनेंगे बेटा? देखो लीना के पापा के पापा के पापा, तो ये बनना चाहिए ग्रेट ग्रैंडफादर यानी कि परदादा, ग्रेट ग्रैंडफादर बेटा। लीना के पापा अभिराम, अभिराम के पापा रजत, रजत के पापा जय, तो जय का लीना से क्या संबंध है? Great grandfather will be right answer, great grandfather is the correct answer. Structure सवाल का बहुत बड़ा है बेटा, लेकिन अगर आप इस सवाल को डायग्राम बनाओगे तो ही बात संभव है, तो ही बात हो सकती है। डायग्राम बनाना आपको आना चाहिए डेली बेसिस पर बेटा। अगला सवाल दिया गया बहुत आसान, टॉपिक का नाम है दोस्तों लेटर सीरीज। लेटर सीरीज के इन सवालों को तरीके में फॉर्म करना आना चाहिए। A B D C E I E H N, अगला अक्षर क्या बनेगा? आपको पता है ये बात। एक दो तीन दो पांच और दो सात, यानी सब में पहले वाले में दो दो ऐड कर रहा है, एक और दो तीन, तीन और दो पांच, पांच और दो सात, ये दो तीन पांच तीन आठ तीन ग्यारह, सब में तीन तीन ऐड कर रहा है। चार पांच नौ पांच चौदह पांच उन्नीस, सब में पांच पांच ऐड कर रहा है। तो जी के एस आंसर बनना चाहिए, D option will be correct answer. ये सारे बेटा Previous Year क्वेश्चन से करवाते हैं भाई, ये Previous Year क्वेश्चन डेली होते हैं आपके लिए। जो CGL के पुराने पेपर हुए हैं हम उनका ही कंप्लीट सॉल्यूशन कर रहे हैं ताकि आने वाले पेपर में आपको हेल्प मिले। Flower, floriculture, silk, silviculture, honey, horticulture, mushroom, viticulture, earthworm, vermiculture, क्या बनना चाहिए रिलेशन से?
बेटा फ्लावर की जो खेती होती है उसे हम बोलते हैं फ्लोरिकल्चर। फ्लावर की जो उत्पादन होती है, प्रोडक्शन होता है, दैट इज कॉल्ड फ्लोरिकल्चर। बेटा सिल्क का होता है सेरिकल्चर, ये नहीं होता। हनी का बेटा हॉर्टिकल्चर नहीं होता। मशरूम का विटिकल्चर नहीं होता। अर्थवॉर्म बेटा जो होते हैं कीड़े, इन्हें बोलते हैं वर्मीकल्चर। बेटा केंचुआ होता है केंचुआ, जो केंचुआ खाद बनती है दैट इज कॉल्ड वर्मीकल्चर। तो अर्थवॉर्म का बनना चाहिए वर्मीकल्चर, रिलेशन सेम बनना चाहिए। तो ये टॉपिक का नाम बच्चे एनालॉगी है। इस प्रकार के जो सवाल होते हैं इनको सॉल्व करने में जितनी आपके काम Reasoning आती है उतना आपके काम जीके और जीएस भी आता है। ये क्लास आपकी डेली बेटा साढ़े तीन से लेकर साढ़े चार बजे तक चलती है। एक घंटा बेटा डेली अपन लाइव पढ़ते हैं। एक एक previous year question set daily आपको करवाया जाता है। और सुबह नौ बजे मॉर्निंग नाइन ए एम बच्चों आपके लिए unacademy platform पर भी एक एक पेपर डेली करवाया जाता है। आपको Reasoning का एक पेपर सुबह नौ बजे unacademy platform पर भी करवाया जाता है, उसको भी आप लोग डेली ज्वाइन कर सकते हैं। एक सवाल और ट्राई कर दीजिए। Paper folding and cutting, paper folding and cutting, कागज मोड़ना एवं काटना, एक तरीके में पेपर को फोल्ड करना और कट करना, पेपर को फोल्ड करने की और कट करने की आर्ट की बात है। पेपर किस प्रकार से फोल्ड किया जाएगा और कट किया जाएगा, इसको देखकर चेक करना है बेटा। राइट साइड में पहले कागज खोलोगे तो आकृति कैसी बनेगी, फिर ऊपर खोलोगे तो आकृति कैसी बनेगी। सिर्फ इनमें से एक ही ऑप्शन होगा जो सटीक जानकारी आपको दे सकता है। देखो बेटा, ये कागज जब राइट साइड में खुलेगा तो लेफ्ट राइट भी इसका चेंज होगा, और ये कागज लेफ्ट राइट में खुलेगा तो कुछ इस प्रकार की आकृति बनकर आएगी। फिर जब ये पॉइंट ऊपर खुल जाएगा तो लेफ्ट राइट में कोई चेंज नहीं होता, अप एंड डाउन चेंज होते हैं, अप एंड डाउन चेंज होते हैं, लेफ्ट और राइट में केस में कोई चेंज नहीं होता। देखो बीच वाले में ये डायग्राम ही सही नहीं है, ए आउट हो गया, सबके बीच में तो सही है, ये पार्ट सही है, ये पार्ट सही है, बी मुझे उत्तर लग रहा है। सी में देखो यहां गड़बड़ है, और डी में बेटा डी में ये आकृति सही है, ये आकृति सही है, बीच में ये लाइन जो एक्स्ट्रा आपको दी गई थी, डी में क्या फॉल्ट है भाई? अच्छा ये लाइन और लाइन पहले नहीं बनेगी, ये फॉल्ट है। सारे ऑप्शंस में देखो कोई ना कोई छोटी मोटी गलती आपको करके देगा बेटा। चार में से अगर एक उत्तर बनाना है तो बाकी के तीन में थोड़ी बहुत गलती आपको करके देगा। देखो कितनी बारीकी से बात दी गई, इस लाइन में फॉल्ट दिया गया। तो सवाल को ठीक से पढ़ना, जल्दबाजी मत करना, सवाल का नेचर आपको पता लगना चाहिए, सवाल की आर्ट आपको समझ में आनी चाहिए बेटा।
ये है टॉपिक फिगर सीरीज। सवाल मैं आपको जूम करके दे रहा हूं बढ़िया से। ये फिगर सीरीज का सवाल है बच्चे, टॉपिक का नाम है फिगर सीरीज। दी गई सीरीज एक पैटर्न को फॉलो करती है, उस पैटर्न को ऑब्जर्व करना है और ट्राई करना है सवाल का उत्तर क्या बनना चाहिए। ये सर्किल बताओ एक एक स्थान एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, बीच में सर्किल है, एक एक स्थान एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है। तो आप कहोगे सर बिल्कुल ये लाइन देखो क्रॉस में थी, ये तो ऐसी लाइन आएगी आएगी। अब ये सर्किल इधर फिर ऊपर लेफ्ट में, तो सर्किल आना चाहिए नीचे वाली आकृति में, सही। इसमें दो लाइन है, इसमें तीन है, इसमें चार है, तो इस पॉइंट पे आएंगी और इसमें लाइनें भी पांच आनी चाहिए, पांच लाइनों की फिगर आएगी बेटा। इसमें देखो छह लाइनें हो गई, इसके अंदर डॉट बना दिया, ये तो ऑप्शन है और ये सर्किल भी सही नहीं है। फिगर सीरीज का मतलब सवालों में एक पैटर्न बनेगा, सीरीज का एक ऑर्डर बनेगा, ऑर्डर को आपने पढ़ना है, उसके आधार पर उत्तर देना है बच्चे। बहुत इजी प्रकार का सवाल था। अगेन एक बढ़िया सवाल, टॉपिक का नेम कोडिंग डिकोडिंग, तरीका हमें नहीं पता, आप लोग खुद से बनाएंगे क्या बनना चाहिए। P L I G H T, P L I G H T, J M Q U I H. इन सवालों में तरीका एक ही होता है, आसपास की नंबरिंग आपको याद होनी चाहिए। अगर आपको सवालों में आसपास की नंबरिंग का आइडिया है तो बहुत अच्छे से आप ये काम कर पाएंगे। अगर आपको अल्फाबेट की नंबरिंग का आइडिया है तो अच्छे से इन सवालों को फॉर्म कर पाओगे। जी हाँ, 16 और 17 में एक ऐड दिख रहा है, बार दस, बारह और एक तेरह, नौ और एक दस, यहां दोस्तों लास्ट में एच दिया ना, तभी सोच रहा हूं ये कैसे गड़बड़ हो गई, एच होना चाहिए। जी और एच में एक प्लस, एच और आई में एक प्लस, टी और यू में एक प्लस, सब में एक एक ऐड किया हुआ है। तो एन में एक जोड़ोगे ओ, ए में एक जोड़ोगे बी, सी में एक जोड़ोगे डी, ई में एक जोड़ोगे एफ, एल में एक जोड़ोगे एम, डी में एक जोड़ोगे E. O B D, O B D, F M E, उत्तर बनना चाहिए B, option B should be correct answer. सवाल नंबर पंद्रह कर दो सब बच्चे ट्राई फटाफट से। हमें इनके मतलब से, इन शब्दों के अर्थ से मतलब नहीं है। We have to find dictionary order, शब्दकोश का क्रम, डिक्शनरी ऑर्डर बचे। H Y H Y H Y सब में है, एच वाई डी आर, देखो सब में H Y D R D R D R मिल रहा है। सबसे लास्ट में आएगा एक नंबर, सबसे लास्ट में एक नंबर आएगा, सबसे लास्ट में एक ही ऑप्शन में है। खत्म करो बेटा। आप ये बताओ बेटा, आपने इसमें सारे अरेंज किए क्या? अरे समझो, H Y D, H Y D, H Y D, H Y D, केवल इसी में एच वाई जी है, तो बाकी इनका जो भी सीक्वेंस होगा मारो गोली, सबसे लास्ट में एक नंबर का आएगा, सबसे लास्ट में एक नंबर का आएगा। तो ये केवल एक ही ऑप्शन में है, पूरे सवाल को करने का कोई मतलब नहीं है, पूरा सवाल करने की कोई आवश्यकता नहीं है, केवल इतनी सी बात को चेक करना है बच्चे। आसान सवाल था। ऑड वन आउट का सवाल है, चार में से तीन बातों को सेम करना है। क्लासिफिकेशन टॉपिक का सवाल है, चार में से तीन बातों को सेम करना है बच्चे।
किसी का उत्तर आया? बहुत बढ़िया, लगभग सब बच्चे आंसर दे पा रहे हैं। बेटा मिस्ट्रेस इससे अलग बनेगा। देखो इसका मतलब होता है स्वामिनी या गृहिणी बोल सकते हैं आप। इंस्ट्रक्टर आपको सिखाने वाला, मेंटर गाइड करने वाला। बेटा बाकी सब चीजें अलग है और ये इससे अलग जानकारी बनेगी। तो जब भी कभी ऑड वन आउट की बात आए ना, जब भी कभी आपको ऑड वन आउट का सवाल मिले ना, तो आप समझ लेना कि चार में से तीन बातें सेम करनी है, एक पॉइंट को अलग करना है। किसी भी नियम से, किसी भी कायदे कानून से तीन बातों को एक जैसा करने पर काम कर दीजिएगा। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित वेन आरेख में त्रिभुज खिलाड़ी के लिए है, षटभुज भारतीय के लिए है, आयत लड़कों के लिए है। तो जिसमें कितने भारतीय खिलाड़ी हैं लेकिन लड़के नहीं हैं, कितने भारतीय खिलाड़ी हैं लेकिन लड़के नहीं हैं। देखो बेटा भारतीय होने चाहिए, भारतीय होना चाहिए मतलब कि हेक्सागन में वो नंबर आना चाहिए, हेक्सागन में नंबर आना चाहिए। खिलाड़ी भी हैं मतलब ट्रायंगल में भी वो नंबर आना चाहिए, लेकिन लड़के नहीं हैं तो रेक्टेंगल में वो नंबर नहीं आना चाहिए। तो हमें एक ऐसा नंबर चाहिए, हमें एक ऐसे नंबर की तलाश है जो हेक्सागन में आए, ट्रायंगल में आए, रेक्टेंगल में ना आए। दोस्तों ऐसा नंबर बनेगा दस, ten will be correct answer. ये दस ऐसा नंबर है, ये दस नंबर ऐसा है बेटा जो हेक्सागन में और ट्रायंगल में आ रहा है लेकिन रेक्टेंगल की बाउंड्री से बाहर है। वेन डायग्राम के बेटा इस प्रकार के सवाल बहुत इजी बनते हैं। वेन डायग्राम के इस प्रकार बहुत इजी प्रकार मिलते हैं बेटा, जिनमें किसी बात में आपको पैनिक होने की नीड नहीं है। और ये आ गया सवाल एक आसान, टॉपिक का नाम दोस्तों syllogism. No guest is a trained, all trained are employees, some employees are tall. Diagram ठीक से बनाना बेटा। वेन डायग्राम का मतलब होता है दी गई जानकारी का मतलब, और सिलोलिज्म पर भी हम वेन डायग्राम बनाते हैं। वेन डायग्राम से इन सवालों को क्रिएट किया जाता है, वेन डायग्राम से इन सवालों का फॉर्मेशन बनाया जाता है बच्चे। काफी ये आसान लेवल की बात होती है।
बी आंसर दे रहे हैं साक्षी। बाकी बेटा कोई और बालक? सिलोलिज्म टॉपिक भी, no guest is trained, no guest is trained, कोई गेस्ट ट्रेंड नहीं है, ये बनेगा। All trained are employee, all trained are employee, सारे ट्रेंड एम्प्लॉय हैं। And some employees are tall, some employees are tall, ये बनेगा पहला। Some tall are trained, tall और ट्रेंड में पता नहीं है भाई साहब partially. Some employees are trained, हाँ कुछ एम्प्लॉइज तो ट्रेंड है, सही बात है। Not tall is a guest, ये पता नहीं है पार्शली। तो केवल सेकंड कंक्लूजन फॉलो करता है, केवल सेकंड कंक्लूजन फॉलो करता है। सूर्या, माया, दिव्यांश, राशि, राकेश, साक्षी, विवेक, गंगाधर, ज्योति, जिंदल बेटा, विक्रम, बहुत बढ़िया। देखिए ये सेशन बेटा जो डेली आपके लिए साढ़े तीन बजे पढ़ते हैं, इससे ही आपको सवालों का आइडिया बन जाएगा वास्तव में कि CGL का पेपर आपका कैसा होने वाला है, CGL का पेपर आपका किस थीम पर आने वाला है, ये बात आप खुद से जजमेंट कर पाएंगे दोस्त। दी गई आकृति में कितने रेक्टेंगल हैं, दी गई आकृति में कितने आयत हैं, आयत काउंट करने हैं, आयत, केवल आयत। जल्दबाजी बिल्कुल मत करना, बड़े आराम से काउंट करना। हाँ बेटा, इस आकृति में 14 होंगे, 14। देखिए कहां कहां होंगे ये काउंट करने के लिए आप एक सिंपल सी बात समझना कि अगर मान लीजिए कभी आपके पास इस प्रकार की बात बन जाए, कई बार आपके पास देखो इस प्रकार की बात बन जाए, तो इसमें रेक्टेंगल काउंट करने के लिए एक दो तीन चार नंबरिंग करना, इन सबको जोड़ देना, दस बनते हैं। सीधी सी बात है, ऐसे नंबरिंग करना, इस पार्ट को जोड़ देना, इसमें दस बनेंगे, टेन बनेंगे। तो ऊपर की इस लाइन में तो दस आ गए, देखो ग्यारहवां इससे जस्ट नीचे बनेगा ग्यारह, और बारहवां ये पूरा बन गया बारह, तेरहवां पार्ट देखो ये नीचे बनेगा तेरह, और फोर्टीन्थ पॉइंट ये पूरा हो गया फोर्टीन है। दी गई आकृति में रेक्टेंगल बनेंगे फोर्टीन है। रेक्टेंगल काउंट करने की बात आएगी तो इस आकृति में फोर्टीन रेक्टेंगल बनेंगे। कब, कहां, कैसे, क्यों, देखना आपके लिए आसान है। ओ my God, फाइंड हिडन फिगर का सवाल है। ये बोला कि दिए गए ऑप्शन में से उस आकृति का चयन करें जो दिए गए सवाल में निहित है। आपको बेटा सेम टू सेम आकृति चाहिए। देखो ऑप्शंस भी कैसे अजीब से दिए हुए हैं। आपको बिल्कुल सेम आकृति चाहिए, बिल्कुल डिट्टो आकृति चाहिए। और ये भी बोला गया आकृति का रोटेशन अलाउ नहीं है। ये भी आपको बोला गया दोस्त कि आकृति का रोटेशन अलाउ नहीं है। एक ट्रायंगल तो उल्टा इसमें खोज ही लोगे कहीं ना कहीं। जी हाँ, ये उल्टा ट्रायंगल देखो ये रहा, इसके अंदर आप देख पा रहे हैं। इस उल्टे ट्रायंगल को आप सवाल में खोज पाएंगे, लेकिन इसके अलावा कोई और आकृति आपको नहीं मिलेगी, इसके अलावा कोई और पॉइंट आपको नहीं मिलेगा। केवल आकृति एक ही बनेगी और वो ए बनेगी। A will be correct answer. एक और सवाल, 215, 231, 256, 292, क्या अगला पॉइंट क्या बनना चाहिए, नेक्स्ट पॉइंट क्या आना चाहिए बेटा? डिफरेंस काउंट कर लेना, इनके बीच का अंतर काउंट कर लेना, अंतर काउंट करते ही आइडिया मिल जाएगा। नंबर देखकर ये बात हमें समझ में आ रही है कि कोई मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करने की बात तो नहीं है, नंबर में ऐड करने की बात होगी और ऐड करने का लॉजिक ट्राई कर लेना बेटा। इनमें डिफरेंस है 16 का, जी हाँ, इनमें डिफरेंस है 25 का और इनमें डिफरेंस है 36 का। कितना आसान हो गया, ये 4 का स्क्वायर, ये 5 का स्क्वायर, ये 6 का स्क्वायर। अगली बार बेटा 49 ऐड होगा, यानी कि 7 का स्क्वायर ऐड होगा। तो दो सौ बानवे में अगर उनचास जोड़ेंगे इट विल बी 341। 341 किसी का उत्तर आया था बच्चे? बहुत बढ़िया। साक्षी, गंगाधर, दिव्यांश, सूर्या, एसके, दिव्यांश, माया, साक्षी, आयुष, अंकिता, राकेश, बहुत सारे बच्चे सवालों के उत्तर ठीक कर पा रहे हैं बेटा। बहुत बढ़िया बात, बहुत गजब की बात बेटा, शानदार। क्या है डाइस? डाइस बोले तो पासा।
अपोजिट वाली बात पूछी गई है, एक पासे के ऊपर नंबर लिखे हुए हैं नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह। तो आपसे ये पूछा गया कि बताइए फोर्टीन के सामने क्या बनेगा। वेरी गुड, कितनी जबरदस्त बात है। इसमें इसमें आपको कॉमन दिख रहा है टेन, टेन, इलेवन, थर्टीन, इसमें टेन, फोर्टीन, नाइन। तरीका जानते हैं आप लोग कि कॉमन से स्टार्ट करना है और क्लॉकवाइज मूव करना है। कॉमन से स्टार्ट करना है, क्लॉकवाइज मूव करना है। तो इलेवन और फोर्टीन आमने सामने आएगा, इलेवन और फोर्टीन आमने सामने आएगा, इधर से इलेवन इधर से फोर्टीन है। This will be on the opposite direction. A is the correct answer दोस्तों। सवाल नंबर तेईस, the question name is BODMAS. इसी का बच्चे एक नाम बोलते हैं, इसी टॉपिक का एक नाम बोलते हैं मैथमेटिकल ऑपरेशन। हिंदी में इसे बोलते हैं गणितीय संक्रिया, मैथमेटिकल ऑपरेशन। प्यारे दोस्तों, कल संडे होगा, कल बेटा ये साढ़े तीन बजे वाली क्लास नहीं होगी आपकी, परसों से बेटा फिर से क्लास कंटिन्यू होगी। केवल कल कल के लिए क्लास नहीं होगी, कल के बाद बेटा कंटिन्यू क्लास आपकी रहेगी लगातार। इसी प्रकार अपन डेली एक एक पेपर सॉल्व करेंगे। कल से आपकी क्लास रहेगी बेटा कंटिन्यू। तेईसवें सवाल में आपको चेक करना है कि सिंबल कौन से पुट किए जाएं, सिंबल क्या पुट किए जाएं। ऑप्शन बी बनना चाहिए। ए में तो क्या होगा, बारह में आठ का भाग नहीं जाएगा तो बेहतर बन जाएगा, बेहतर और बन नहीं पाएगा। बी ही ऑप्शन में बात बन सकती है। अड़तालीस भाग बारह गुणा आठ प्लस पंद्रह माइनस तीन चौवालीस। तो ये बन गया, देखो बारह में अड़तालीस बाय चार, चार आठा बत्तीस, बत्तीस पंद्रह सैतालीस, सैतालीस में से तीन गए चौवालीस, हैंस प्रूव, ये बात साबित हो गई। बी ऑप्शन आपके सवाल का पॉइंट हो गया क्लियर। जब भी कभी इस प्रकार के सवाल की बात आए दोस्तों तो डिवाइड आपके लिए हेल्प कर देता है। डिवाइड से आपको ये आइडिया पड़ जाता है कि नंबर का नेचर क्या बनना चाहिए, नंबर के आसपास की बात क्या बननी चाहिए, नंबर का जजमेंट क्या होना चाहिए, ये पॉइंट आपको दे देंगे बेटा। और इसी प्रकार का एक सवाल है, टॉपिक का नाम है एनालॉगी, और एनालॉगी में इस सेट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। एनालॉगी का बेटा ये सेट वाला सवाल है, सेट वाला। उस विकल्प का चयन करें जिसमें संख्याएं उसी तरह संबंधित नहीं है जिसमें इस सेट की है बच्चे। उत्तर क्या बनेगा ये बताइए, आंसर क्या बनेगा ये बता दो बेटा। देखो आपको ये तो पता ही है कि सात, इक्यावन और चौबीस में रिलेशन क्या होगा। इक्यावन कैसे बनेगा? सात के स्क्वायर में दो जोड़ेंगे इक्यावन बनेगा, चार के स्क्वायर में दो जोड़ेंगे अठारह, ग्यारह के स्क्वायर में दो जोड़ेंगे एक सौ तेईस, छह के स्क्वायर में दो जोड़ेंगे अड़तीस, तीन के स्क्वायर में दो जोड़ेंगे ग्यारह। ये बात तो सब में ही फॉलो हो रही है। हमें चाहिए विच इज नॉट रिलेटेड, तो एक इनमें से अलग क्या बनेगा? सात और चौबीस में क्या बन सकता है? सात या इक्कीस, इक्कीस और तीन बन गया चौबीस, सात या इक्कीस, इक्कीस और तीन बन गया चौबीस, तो ये होगा बेटा चार चौक सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, ग्यारह दूनी बाईस और एक तेईस, और तीन पांच पंद्रह और तीन अठारह, छह तिया अठारह और दो बीस। सलीके वाली बात तो नहीं बननी चाहिए यार। तीसरे पॉइंट को चेक करने का कोई और तरीका, तीसरे पॉइंट को चेक करने की कोई और बात, सात तिया इक्कीस और दो तेईस, छह तिया अठारह और दो बीस। नहीं यार, स्क्वायर वाली बात तो सब में फॉलो हो रही है। सात चौका अट्ठाईस में से चार घटाओगे तो अट्ठाईस में से चौबीस, चार चौक सोलह, तब भी बात नहीं बन पाएगी। नहीं, चौबीस। सवाल में कोई दिक्कत तो नहीं है। फर्स्ट लॉजिक बन रहा है, सात का स्क्वायर दो इक्यावन सही है, चार के स्क्वायर में दो ऐड कर रहा है, ग्यारह के स्क्वायर दो ऐड कर रहा है, छह के स्क्वायर में दो कर रहा है, तीन के स्क्वायर में दो कर रहा है। तीसरे नंबर का लॉजिक कह रहे हैं इररिलेवेंट बेटा, तीसरे नंबर का पॉइंट कोई आना नहीं चाहिए। चार और उन्नीस में गुणा पांच माइनस एक गुणा पांच की बात तो बनेगी नहीं फिर, नहीं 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 नहीं, बस पांच मिनट, पांच मिनट। अठारह उन्नीस में लॉजिक कोई बात बननी नहीं चाहिए। तेईस, सात तिया इक्कीस और तीन चौबीस, चार तिया बारह और तीन पंद्रह, छह तिया अठारह और तीन इक्कीस, तीन तिया नौ और तीन बारह, तैतीस और तीन छत्तीस। नहीं बेटा, तीसरे नंबर का लॉजिक कोई नहीं बन रहा। सवाल चेक करना पड़ेगा कि सवाल पूरा लिखा सही भी है कि नहीं बेटा। दिए गए सवाल का लॉजिक तो यही बनेगा कि स्क्वायर में दो ऐड किया गया, वो तीन जगह फॉलो हो रहा है। तीसरे पॉइंट का कोई लॉजिक अप्रोप्रिएट बन नहीं रहा, शायद चेक करना पड़ेगा कि सवाल लिखा भी सही है नहीं। हो सकता है कोई प्रिंटिंग मिस्टेक ना रह गई हो बेटा, हो सकता है सवाल के छपने में गलती रह गई हो कोई। तो एक बार क्लास के बाद इसको मैं चेक करता हूं कि सवाल प्रॉपर सही लिखा हुआ है या शायद लिखने में कोई नंबर का लॉजिक गलत हो गया बेटा। नहीं तो ऐसा संभव नहीं है कि लॉजिक ना बने, किसी प्रकार की सवाल में बात बननी चाहिए, कोई ना कोई लॉजिक इनमें फिट बैठना चाहिए बेटा। गुणा दो प्लस दस तब भी नहीं बनेगा बेटा, गुणा दो प्लस दस की बात भी नहीं बनेगी। कुछ और देखते हैं बेटा। शीप और लैम्ब, शीप का मतलब बेटा भेड़, भेड़ का छोटा बच्चा होता है, इसे हम बोलते हैं लैम्ब, मेमना। और कॉकरोच बेटा छोटे बच्चे जो होंगे उन्हें हम बोलते हैं फिली। ये तो इंग्लिश का सवाल है, वन वर्ड का सवाल है। भेड़ के छोटे बच्चे को लैम्ब कहते हैं, कॉकरोच के बच्चे को कहते हैं बेटा flea. Flea is the right answer, flea is the correct answer है। ये बच्चों आज का पेपर हो गया कंप्लीट। अब उस एक सवाल के बारे में वेरीफाई करना है बच्चे, वो हम कर लेंगे लेटर ऑन। फिलहाल बेटा इतना काम कीजिएगा। आप लोगों ने जो सवाल पढ़े बेटा, ये CGL के एक पेपर के सवाल थे, काफी अच्छे लेवल का पेपर था और इसी प्रकार का बेटा एक पेपर अपन कल भी करेंगे। फिलहाल बेटा इतना ही काम कीजिएगा। Then see you in the next class दोस्तों, तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय Bharat, take care, thank you.